नमस्कार, प्रादेशिक समाचार के साथ मैं दिनेश कुमार सिंह। संसद का बजट सत्र आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण के साथ शुरू हुआ। संसद की संयुक्त बैठक को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति ने कहा कि सरकार का मानना है कि विकसित भारत की विशाल संरचना चार मजबूत स्तंभों, युवा शक्ति, नारी शक्ति, किसान, गरीब पर आधारित होगी। उन्होंने कहा कि समाज के हर वर्ग और देश के हर हिस्से में स्थिति और लोगों के सपने एक समान है और उनकी सरकार ने कर राजस्व का महत्वपूर्ण हिस्सा इन स्तंभों को सशक्त बनाने में लगाया है। अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण का उल्लेख करते हुए राष्ट्रपति ने कहा कि लोगों को इसकी सदियों से आशा थी और यह सपना पूरा हो गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि पिछला वर्ष देश के लिए उपलब्धियों भरा रहा और भारत तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था बना और चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला पहला देश बना। उन्होंने कहा कि भारत ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के सफल आयोजन से विश्व में देश की भूमिका को मजबूत किया। राष्ट्रपति ने कहा कि देश को अपनी पहली नमो भारत ट्रेन मिली, पहली अमृत भारत ट्रेन शुरू की गई। भारत विश्व में तेजी से फाइव जी लाने वाला देश बना और लोकसभा विधानसभा में महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत सीटों के आरक्षण से संबंधित नारी शक्ति वंदन अधिनियम पारित हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि जिन सांसदों ने संसद में सकारात्मक योगदान किया है उन्हें सदैव याद किया जाएगा। आज बजट सत्र शुरू होने से पहले संसद के बाहर मीडिया कर्मियों को संबोधित करते हुए श्री मोदी ने कहा कि जो सांसद हंगामा करने और संवैधानिक मूल्यों को नीचा दिखाने में लगे रहे वे वर्तमान लोकसभा के अंतिम सत्र में अपना आत्मावलोकन जरूर करें। उन्होंने कहा कि यह बजट सत्र उनके लिए एक अवसर है जब वो अपने सकारात्मक पदचिन्ह छोड़ सकते हैं। श्री मोदी ने सभी सांसदों से अपील की कि इस अवसर का लाभ उठाएं और अपना बेहतरीन प्रदर्शन करें। उन्होंने कहा कि आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के मार्गदर्शन और कल वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा अंतरिम बजट को पेश करना महिला सशक्तिकरण के उत्सव के समान है। मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने अंजाव जिले में कई महत्वपूर्ण विकास परियोजनाओं का शुभारंभ किया। मुख्यमंत्री ने जुवेनाइल ऑब्जर्वेशन होम, हवाई लामलिया विलेज को कनेक्ट करने के लिए लोहित नदी पर steel decking bridge, Chaglagam circle office की आधारभूत सुविधाओं, ग्लोतोंग क्षेत्र में कनेक्टिविटी के लिए अथीनाला और दाव रिवर पर स्टील बेली ब्रिज का उद्घाटन किया। उन्होंने मंचिल सर्कल के गवर्नमेंट रेजिडेंशियल स्कूल चम्बाम और दस अन्य गांवों में रोड कनेक्टिविटी के लिए लोहित नदी पर एक पुल का शिलान्यास किया। मुख्यमंत्री ने वीकेवी अमलियांग के अपग्रेडेड भवन का भी उद्घाटन किया। श्री खांडू ने आज हायुलियांग में एक विकास कार्यक्रम को भी संबोधित किया। इस अवसर पर सांसद तापिर गाव, विधायक चाउ जिग्नू नामचुम, फुरपा सेरिंग, स्थानीय विधायक दासांगलू पुल सहित कई जनप्रतिनिधि और वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। लोअर सुबनसिरी जिले के याजली क्षेत्र के बीलो में भाजपा के वरिष्ठ नेता और शिक्षा मंत्री ताबा तेदिर ने समन्वय बैठक की। इस बैठक में प्रदेश भाजपा उपाध्यक्ष Tar Tarak, state BJP media cell के प्रभारी नीमा सांगे, जिला भाजपा अध्यक्ष अकुम तुंगी सहित पार्टी के विभिन्न संगठनों के पदाधिकारी मौजूद थे। बैठक के दौरान पिछले पांच वर्षों में याचुली विधानसभा क्षेत्र में केंद्र और राज्य सरकार के सहयोग से विकास परियोजनाओं पर चर्चा हुई।
वेस्ट कामेंग ज़िले के दिरांग मार्केट एरिया में मंगलवार की रात करीब दो बजे भीषण आग दुर्घटना में ग्यारह दुकानें और पांच घर जलकर नष्ट होने की खबर है। हालांकि इस दुर्घटना में किसी के हताहत होने की रिपोर्ट नहीं है। घरों और दुकानों में रखे सिलेंडर्स के ब्लास्ट होने से आग पर काबू पाने में मुश्किलों का सामना करना पड़ा। इस दुर्घटना में प्रभावित लोगों का कहना है कि दिरांग में फायर स्टेशन नहीं होने से हर साल आग दुर्घटनाओं में बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। देरा नातुंग गवर्नमेंट कॉलेज ईटानगर में North East Educators Conclave Itanagar chapter आयोजित हुआ। ईटानगर चैप्टर के असम डाउन टाउन यूनिवर्सिटी द्वारा देरा नातुंग गवर्नमेंट कॉलेज के सहयोग से आयोजित इस कॉन्क्लेव का उद्देश्य न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 पर आपसी संवाद के लिए अरुणाचल के सभी शिक्षाविदों को एक प्लेटफार्म पर लाना है। मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम और इसे लागू करने में आ रही चुनौतियों के विषय में आयोजित इस सेमिनार में विभिन्न शिक्षण संस्थानों में सत्तासी शिक्षाविद हिस्सा ले रहे हैं। सेमिनार में असम डाउनटाउन यूनिवर्सिटी गुवाहाटी के faculty of science professor Rajiv Sharma ने शिक्षाविदों को एनईपी 2020 के बेसिक फीचर्स के बारे में जानकारी दी। लेपारादा की जिला परिषद चेयरमैन नाबी जिनी दिरची ने ईटानगर के एफएनजी सेक्टर में शिव मंदिर का पुनरुद्धार कर उसे स्थानीय लोगों की सेवा में समर्पित किया। आज आयोजित प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में indigenous faith and culture society के अध्यक्ष कातुंग वागे सहित कई गणमान्य व्यक्ति मौजूद थे। नामसाई में पुलिस द्वारा रोड सेफ्टी वीक के तहत बाइक रैली आयोजित की गई। Running bulls riders club Namsai के सहयोग से आयोजित इस जागरूकता रैली में लोगों को ट्रैफिक रूल्स के बारे में जानकारी दी गई। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।